तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर कितना सुंदर सा एक स्कूल का id card design रेडी हो गया। तो ऐसे ही स्टेप बाय स्टेप फॉलो करके आप भी एक सुंदर सा id card design रेडी कर सकते हो। हेलो दोस्तों, आपको फिर से स्वागत है हमारा एक नए वीडियो में। इस वीडियो में हम सीखेंगे Microsoft word 2007 में school ID card कैसे डिजाइन करते हैं। यहाँ पर स्क्रीन पे आप एक school ID card design देख पा रहे हो। ऐसे ही एक school ID card design आपको क्रिएट करना है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इस वीडियो में मैंने आपको स्टेप बाय स्टेप सिखाऊंगा कि इस id card को कैसे डिजाइन करते हैं Microsoft word 2007 में। तो वीडियो को शुरू से लेके एंड तक देखिए। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल में आप नए हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको यहाँ पर सर्च ऑप्शन में जाना है और यहाँ पर आपको लिखना है वर्ड और Microsoft word 2007 को चूज कर लेना है। चूज करने के बाद ऐसे ही एक पेज ओपन हो जाएगा। तो सबसे पहले आपको पेज सेटअप करना है। तो पेज सेटअप करने के लिए आपको यहाँ पर पेज लेआउट टैब पर जाना है। जाने के बाद यहाँ पर शो होगा साइज, आपको साइज के ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर शो होगा मोर पेपर साइज, आपको यहीं पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर एक टैब ओपन हो जाएगा। आपको यहाँ पर लिखा रहेगा विड्थ एंड हाइट। तो विड्थ पे आपको लिखना है थ्री पॉइंट डबल एट और हाइट पे आपको लिखना है टू पॉइंट सिक्स थ्री और यहाँ पर आपको मार्जिन पर क्लिक करना है। यहाँ पर शो हो रहा है टॉप बॉटम लेफ्ट राइट, सभी को आपको जीरो कर देना है। तो चलिए मैं यहाँ पर जीरो कर देता हूँ। तो देखिए मैंने यहाँ पर सभी को जीरो कर दिया। उसके बाद सिंपली आपको ओके पर क्लिक करना है। तो आप देख सकते हो यहाँ पर पेज सेटअप रेडी हो गया। मैं थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ। तो देखिए मैंने यहाँ पर जूम कर लिया। सबसे पहले आपको इंसर्ट टैब पर जाना है। जाने के बाद यहाँ पर शो होगा शेप्स, आपको यहीं पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद रेक्टेंगल को चूज कर लेना है। चूज करने के बाद ऐसे ही आपको रेक्टेंगल को ड्रॉ कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर शेप फिल पर जाना है और अच्छा सा एक फील आपको चूज कर लेना है। तो चलिए मैं यहाँ पर अच्छा सा एक फील चूज कर लेता हूँ। तो देखिए मैंने यहाँ पर चूज कर लिया। उसके बाद सिंपली सेव आउटलाइन पर क्लिक करना है, आपको सिलेक्ट करना है नो आउटलाइन। उसके बाद यहाँ पर ऊपर में आपको अच्छे से शेप्स को सेट कर देना है। तो चलिए मैं यहाँ पर अच्छे से शेप्स को सेट कर देता हूँ। तो देखिए मैंने यहाँ पर अच्छे से शेप्स को सेट कर दिया। उसके बाद आपको इंसर्ट टैब पर जाना है। जाने के बाद यहाँ पर शो होगा वर्ड आर्ट, आपको यहीं पर क्लिक करना है। ऐसे ही एक टैब ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपका स्कूल का नाम लिखना है। तो चलिए मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ। तो देखिए मैंने यहाँ पर लिख लिया। उसके बाद आपको यहाँ पर शो होगा फॉन्ट स्टाइल, आपको यहाँ पर क्लिक करके अच्छा सा एक फॉन्ट स्टाइल आपको चूज कर लेना है। तो आपके हिसाब से आप चूज कर लीजिए। तो मेरे हिसाब से मैं एरियल ब्लैक को चूज कर लेता हूँ। मैं थोड़ा सा साइज को यहाँ पर डिक्रीज करूंगा। ओके, देन आपको यहाँ पर ओके पर क्लिक करना है। ओके पर क्लिक करते ही ऐसे आ जाएगा। तो यहाँ पर देखिए स्कूल का नाम नहीं शो हो रहा है, स्कूल का नाम बैकग्राउंड में शो हो रहा है। आपके साथ भी ऐसे हो रहा है तो आपको सिंपली फॉर्मेट टैब पर जाना है। जाने के बाद यहाँ पर शो होगा रैप टेक्स्ट, यहीं पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर सिलेक्ट करना है इन फ्रंट ऑफ टेक्स्ट, ताकि टेक्स्ट फॉन्ट में आ जाए। उसके बाद सिंपली आपको यहाँ पर टेक्स्ट को अच्छे से सेट कर देना है। तो चलिए मैं यहाँ पर अच्छे से सेट कर देता हूँ। तो देखिए मैंने यहाँ पर अच्छे से सेट कर दिया। उसके बाद आपको टेक्स्ट को सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद आपको फॉर्मेट टैब पर जाना है। जाने के बाद यहाँ पर शो होगा शेप आउटलाइन, आपको यहीं पर क्लिक करना है।
और यहाँ से आपको सिलेक्ट करना है नो आउटलाइन। ओके, उसके बाद आपको यहाँ पर इंसर्ट टैब पर जाना है। जाने के बाद यहाँ पर शो होगा टेक्स्ट बॉक्स, आपको यहाँ पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर शो होगा ड्रॉ टेक्स्ट बॉक्स, आपको सिंपली यहाँ पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ऐसे ही एक टेक्स्ट बॉक्स को यहाँ पर ड्रॉ कर लेना है। उसके बाद सेव फील पर जाना है, आपको करना है नो फील। सेव आउटलाइन पर जाना है, आपको करना है नो आउटलाइन। ओके, देन आपको यहाँ पर स्कूल का एफिलिएशन बॉडी का नाम लिखना है। तो चलिए मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ। तो देखिए मैंने यहाँ पर लिख लिया। उसके बाद टेक्स्ट को सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद आपको होम टैब पर जाना है। जाने के बाद यहाँ पर फॉन्ट स्टाइल पे क्लिक करके अच्छा सा एक फॉन्ट स्टाइल आपको चूज कर लेना है। तो चलिए मैं यहाँ पर कोई भी एक अच्छा सा फॉन्ट स्टाइल को चूज कर लेता हूँ। तो देखिए मैंने यहाँ पर टाइम्स न्यू रोमन को चूज कर लिया। उसके बाद आपको यहाँ पर टेक्स्ट साइज के ऊपर क्लिक करना है और टेक्स्ट साइज को आपको रखना है एट। देन आपको यहाँ पर बोल्ड कर देना है। उसके बाद सिंपली आपको यहाँ पर टेक्स्ट फील पर जाना है और यहाँ से कलर को व्हाइट चूज कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पर अच्छे से टेक्स्ट बॉक्स को सेट कर देना है। तो चलिए मैं यहाँ पर टेक्स्ट बॉक्स को अच्छे से सेट कर देता हूँ। तो देखिए मैंने यहाँ पर अच्छे से सेट कर दिया। उसके बाद आपको इंसर्ट टैब पर जाना है। जाने के बाद यहाँ पर शो होगा शेप्स, आपको यहीं पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर शो होगा राउंड रेक्टेंगल, आपको राउंड रेक्टेंगल को चूज कर लेना है। चूज करने के बाद ऐसे ही आपको राउंड रेक्टेंगल को ड्रॉ कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पर शेप फील पर जाना है और अच्छा सा एक फील आपको चूज कर लेना है। तो चलिए मैं यहाँ पर अच्छा सा एक कलर चूज कर लेता हूँ। तो देखिए मैंने यहाँ पर अच्छा सा एक फील चूज कर लिया। उसके बाद सिंपली आपको शेप आउटलाइन पर जाना है, आपको करना है नो आउटलाइन। उसके बाद आपको यहाँ पर शेप्स को थोड़ा सा आपको छोटा कर लेना है। ऐसे छोटा करने के बाद यहाँ पर आपको अच्छे से सेट कर देना है। तो चलिए मैं यहाँ पर अच्छे से सेट कर देता हूँ। तो देखिए मैंने यहाँ पर अच्छे से सेट कर दिया। उसके बाद इस शेप को सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर शो होगा सेंड टू बैक, आपको सिंपली यहाँ पर क्लिक कर देना है ताकि ये जो शेप है बैक साइड में चला जाए। उसके बाद सिंपली आपको यहाँ पर इंसर्ट टैब पर जाना है। जाने के बाद यहाँ पर शो होगा टेक्स्ट बॉक्स, आपको यहाँ पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ड्रॉ टेक्स्ट बॉक्स के ऊपर क्लिक करके यहाँ पर एक टेक्स्ट बॉक्स को अच्छे से ड्रॉ कर लेना है। उसके बाद सेव फील पर जाना है, आपको करना है नो फील, सेव आउटलाइन आपको करना है नो आउटलाइन। देन आपको यहाँ पर स्कूल का जो एड्रेस है यहाँ पर अच्छे से लिख देना है। तो चलिए मैं यहाँ पर लिख देता हूँ। तो देखिए मैंने यहाँ पर लिख दिया। उसके बाद सभी टेक्स्ट को सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद आपको होम टैब पर जाना है। फॉन्ट स्टाइल पे जाके अच्छा सा एक फॉन्ट स्टाइल आपको चूज कर लेना है। तो चलिए मैं यहाँ पर अच्छा सा एक फॉन्ट स्टाइल को चूज कर लेता हूँ। उसके बाद आपको यहाँ पर फॉन्ट साइज पे जाना है और यहाँ पर आपको टाइप करना है टेन। उसके बाद सिंपली आपको एंटर करना है। एंटर करने के बाद आपको यहाँ पर अच्छे से एड्रेस को एडजस्ट कर देना है। तो चलिए मैं यहाँ पर अच्छे से एडजस्ट कर देता हूँ। तो देखिए मैंने यहाँ पर अच्छे से एडजस्ट कर दिया। उसके बाद टेक्स्ट को सिलेक्ट करना है और आपको बोल्ड कर देना है। यहाँ पर देखिए रेड अंडरलाइन शो हो रहा है, तो आप राइट क्लिक करके इग्नोर ऑल पर क्लिक करके अंडरलाइन को रिमूव कर सकते हो। तो आपके हिसाब से आप कर लीजिए। उसके बाद सिंपली आपको इंसर्ट टैब पर जाना है। जाने के बाद यहाँ पर शो होगा शेप्स, आपको यहीं पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर शो होगा रेक्टेंगल, आपको रेक्टेंगल को चूज कर लेना है। चूज करने के बाद यहाँ पर आपको एक रेक्टेंगल को ऐसे ड्रॉ कर लेना है। ड्रॉ करने के बाद आपको शेप फील पर जाना है। ये जो फील है बैकग्राउंड का, इस सेम फील आपको चूज कर लेना है। तो देखिए मैंने यहाँ पर चूज कर लिया। उसके बाद सिंपली आपको यहाँ पर शेप आउटलाइन पर जाना है और आपको यहाँ पर नो आउटलाइन चूज कर लेना है और यहाँ पर आपको अच्छे से शेप्स को सेट कर देना है। तो चलिए मैं यहाँ पर सेट कर देता हूँ। तो देखिए मैंने यहाँ पर अच्छे से शेप्स को सेट कर दिया। उसके बाद आपको यहाँ पर लेफ्ट साइड में स्कूल का लोगो इंसर्ट करना है। तो लोगो इंसर्ट करने के लिए आपको इंसर्ट टैब पर जाना है। यहाँ पर पिक्चर के ऊपर क्लिक करके स्कूल का लोगो इंसर्ट कर लेना है। तो चलिए मैं यहाँ पर सिलेक्ट करके इंसर्ट कर लेता हूँ। तो देखिए मैंने यहाँ पर इंसर्ट कर लिया, लेकिन ये बैकग्राउंड में शो हो रहा है। तो आपको सिंपली यहाँ पर फॉर्मेट टैब पर जाना है। जाने के बाद यहाँ पर शो होगा टेक्स्ट रैपिंग, आपको यहाँ पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है इन फॉन्ट ऑफ टेक्स्ट, ताकि ये फॉन्ट में आ जाए। उसके बाद सिंपली आपको लोगो छोटा कर लेना है। छोटा करके यहाँ पर आपको अच्छे से सेट कर लेना है। तो चलिए मैं यहाँ पर अच्छे से छोटा करके सेट कर लेता हूँ। तो देखिए मैंने यहाँ पर अच्छे से सेट कर लिया। उसके बाद सिंपली आपको इंसर्ट टैब पर जाना है। जाने के बाद यहाँ पर शो होगा शेप्स, आपको यहाँ पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको राउंड रेक्टेंगल को चूज कर लेना है। चूज करने के बाद आपको ऐसे ही एक राउंड रेक्टेंगल को यहाँ पर ड्रॉ कर लेना है स्टूडेंट का फोटो के लिए। तो देखिए मैंने यहाँ पर ड्रॉ कर लिया। उसके बाद आपको सिंपली यहाँ पर अच्छे से सेट कर देना है। तो चलिए मैं यहाँ पर अच्छे से सेट कर देता हूँ। तो देखिए मैंने यहाँ पर अच्छे से सेट कर दिया। उसके बाद सिंपली शेप को सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर शेप फील पर जाना है। यहाँ पर शो होगा पिक्चर, आपको पिक्चर के ऊपर क्लिक करके स्टूडेंट का फोटो आपको इंसर्ट कर लेना है। तो चलिए मैं यहाँ पर इंसर्ट कर लेता हूँ। तो देखिए मैंने यहाँ पर स्टूडेंट का फोटो इंसर्ट कर लिया। उसके बाद सिंपली आपको यहाँ पर शेप आउटलाइन पर जाना है और यहाँ से आउटलाइन कलर एक अच्छा सा कलर आपको चूज कर लेना है। और फिर से आपको फॉर्मेट टैब पर जाना है। जाने के बाद यहाँ पर शेप आउटलाइन पर क्लिक करना है और यहाँ पर वेट पर जाना है और एक अच्छा सा वेट आपको चूज कर लेना है। तो देखिए मैंने यहाँ पर चूज कर लिया। उसके बाद सिंपली आपको यहाँ पर इंसर्ट टैब पर जाना है। जाने के बाद राइट साइड में शो होगा टेक्स्ट बॉक्स, आपको यहाँ पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर ड्रॉ टेक्स्ट बॉक्स के ऊपर क्लिक करके ऐसे ही एक टेक्स्ट बॉक्स को आपको ड्रॉ कर लेना है। ड्रॉ करने के बाद शेप फिल पर जाना है, करना है नो फिल, शेप आउटलाइन आपको करना है नो आउटलाइन। देन आपको यहाँ पर स्टूडेंट का डिटेल्स लिख देना है। तो चलिए मैं यहाँ पर अच्छे से लिख लेता हूँ। तो देखिए मैंने यहाँ पर लिख लिया। उसके बाद आपको टेक्स्ट को सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद होम टैब पर जाना है। जाने के बाद यहाँ पर शो होगा लाइन स्पेसिंग, यहाँ पर आपको क्लिक करना है और आपको यहाँ पर सिलेक्ट करना है रिमूव स्पेस आफ्टर पैराग्राफ। उसके बाद टेक्स्ट को सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर होम टैब पर जाना है। फॉन्ट स्टाइल पे क्लिक करके अच्छा सा एक फॉन्ट स्टाइल आपको चूज कर लेना है। तो चलिए मैं यहाँ पर अच्छा सा एक फॉन्ट स्टाइल को चूज कर लेता हूँ। तो देखिए मैंने यहाँ पर इस फॉन्ट स्टाइल को चूज कर लिया। उसके बाद सिंपली आपको यहाँ पर अच्छे से यहाँ पर टेक्स्ट बॉक्स को सेट कर देना है। तो चलिए मैं यहाँ पर अच्छे से टेक्स्ट बॉक्स को सेट कर देता हूँ। तो देखिए मैंने यहाँ पर टेक्स्ट बॉक्स को अच्छे से सेट कर लिया। उसके बाद सिंपली आपको यहाँ पर शिफ्ट और कंट्रोल प्रेस करके इस टेक्स्ट बॉक्स को कॉपी कर लेना है। तो चलिए मैं यहाँ पर कॉपी कर लेता हूँ। तो देखिए यहाँ पर कॉपी कर लेना है। ऐसे कॉपी करने के बाद आपको यहाँ पर टेक्स्ट को रिमूव करना है। रिमूव करने के बाद यहाँ पर आपको क्लोन देना है और यहाँ पर आपका स्टूडेंट का डिटेल्स लिख देना है अच्छे से। तो चलिए मैं यहाँ पर लिख देता हूँ। तो देखिए मैंने यहाँ पर अच्छे से लिख लिया। उसके बाद आपको यहाँ पर अच्छे से सेट कर देना है। तो चलिए मैं यहाँ पर अच्छे से सेट कर देता हूँ। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर टेक्स्ट को सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर होम टैब पर जाना है। लाइन स्पेसिंग के ऊपर क्लिक करके आपको स्पेसिंग को थोड़ा सा आपको इंक्रीज कर देना है। तो देखिए मैंने यहाँ पर 1.5 चूज कर लिया। उसके बाद सिंपली आपको यहाँ पर अच्छे से सेट कर देना है। तो चलिए मैं यहाँ पर अच्छे से सेट कर देता हूँ। तो देखिए मैंने यहाँ पर अच्छे से सेट कर दिया। उसके बाद आपको यहाँ पर इंसर्ट टैब पर जाना है। जाने के बाद यहाँ पर शो होगा शेप्स, आपको यहीं पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर शो होगा राउंड रेक्टेंगल, आपको चूज कर लेना है। चूज करने के बाद आपको ऐसे ही एक राउंड रेक्टेंगल को ड्रॉ कर लेना है। ड्रॉ करने के बाद आपको यहाँ पर शेप फील पर जाना है। आपको यहाँ पर मोर फील पर क्लिक करके एक हल्का सा फील आपको चूज कर लेना है। तो चलिए मैं यहाँ पर कोई भी एक हल्का सा फील चूज कर लेता हूँ। तो देखिए मैंने यहाँ पर चूज कर लिया। उसके बाद आपको सिलेक्ट करना है, सेव आउटलाइन पर जाना है, आपको करना है नो आउटलाइन। ओके, देन आपको यहाँ पर शेप को सिलेक्ट करना है, आपको सिलेक्ट करना है सेंड टू बैक। देन ये जो शेप है बैक साइड में चला जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पर अच्छे से सेट कर देना है। तो चलिए मैं यहाँ पर अच्छे से सेट कर देता हूँ। तो देखिए मैंने यहाँ पर अच्छे से सेट कर दिया। उसके बाद आपको इंसर्ट टैब पर जाना है। जाने के बाद यहाँ पर शो होगा टेक्स्ट बॉक्स, आपको यहाँ पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ड्रॉ टेक्स्ट बॉक्स के ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ऐसे ही एक टेक्स्ट बॉक्स को ड्रॉ करना है। सेव फील पर जाना है, आपको करना है नो फील। सेव आउटलाइन आपको करना है नो आउटलाइन। यहाँ पर आपको लिखना है प्रिंसिपल। तो चलिए मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ। तो देखिए मैंने यहाँ पर लिख लिया। उसके बाद यहाँ पर टेक्स्ट बॉक्स को अच्छे से सेट कर देना है। तो चलिए मैं यहाँ पर अच्छे से सेट कर देता हूँ। उसके बाद आपको टेक्स्ट को सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर होम टैब पर जाना है। अच्छा सा एक फॉन्ट स्टाइल आपको चूज कर लेना है। तो चलिए मैं यहाँ पर कोई भी एक अच्छा सा फॉन्ट स्टाइल चूज कर लेता हूँ और इसको बोल्ड कर देता हूँ। और यहाँ पर डिक्रीज फॉन्ट साइज के ऊपर क्लिक करके फॉन्ट साइज को थोड़ा सा मैं डिक्रीज कर देता हूँ। तो देखिए मैंने यहाँ पर डिक्रीज करके अच्छे से सेट कर दिया। उसके बाद इस टेक्स्ट को सिलेक्ट करना है और यहाँ पर टेक्स्ट फील पर जाना है और अच्छा सा एक फील आपको चूज कर लेना है। तो चलिए मैं यहाँ पर कोई भी एक अच्छा सा फील चूज कर लेता हूँ। तो देखिए मैंने इस फील को चूज कर लिया। उसके बाद सिंपली आपको यहाँ पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद कंट्रोल प्रेस करके इस बॉक्स को कॉपी कर लेना है और यहाँ पर आपका प्रिंसिपल का नाम लिख देना है। तो चलिए मैं यहाँ पर लिख देता हूँ। उसके बाद टेक्स्ट को सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर होम टैब पर जाना है। जाने के बाद अच्छा सा एक फॉन्ट स्टाइल आपको चूज कर देना है। तो चलिए मैं यहाँ पर अच्छा सा एक फॉन्ट स्टाइल चूज कर दिया। उसके बाद इंक्रीज फॉन्ट साइज के ऊपर क्लिक करके मैं फॉन्ट साइज को थोड़ा सा इंक्रीज करूंगा। देखिए मैंने यहाँ पर इंक्रीज कर लिया। उसके बाद आपको यहाँ पर अच्छे से सेट कर देना है। तो चलिए मैं यहाँ पर अच्छे से सेट कर देता हूँ। तो देखिए मैंने यहाँ पर अच्छे से सेट कर दिया। उस, उसके बाद यहाँ पर अंडरलाइन शो हो रहा है तो आप राइट क्लिक करके इग्नोर ऑल पे क्लिक करके अंडरलाइन को आप रिमूव कर सकते हो ऐसे। उसके बाद आपको सिंपली इंसर्ट टैब पर जाना है। जाने के बाद यहाँ पर शो होगा टेक्स्ट बॉक्स, आपको यहाँ पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर ड्रॉ टेक्स्ट बॉक्स के ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक टेक्स्ट बॉक्स को ड्रॉ कर लेना है। ड्रॉ करने के बाद shape fill, no fill, shape outline आपको करना है नो आउटलाइन और यहाँ पर आपको लिखना है student ID card. तो चलिए मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ। तो देखिए मैंने यहाँ पर लिख लिया। उसके बाद टेक्स्ट को सिलेक्ट करना है और होम टैब पर जाना है, आपको कर देना है बोल्ड। ओके, देन आपको यहाँ पर फॉन्ट स्टाइल पे जाके अच्छा सा एक फॉन्ट स्टाइल आपको चूज कर लेना है। तो चलिए मैं यहाँ पर कोई भी एक फॉन्ट स्टाइल को चूज कर लेता हूँ। तो देखिए मैंने यहाँ पर चूज कर लिया। उसके बाद यहाँ पर टेक्स्ट बॉक्स को अच्छे से सेट करना है। तो चलिए मैं यहाँ पर अच्छे से सेट कर देता हूँ। तो देखिए मैंने यहाँ पर टेक्स्ट बॉक्स को अच्छे से सेट कर दिया। टेक्स्ट को सिलेक्ट करना है और कलर को व्हाइट आपको चूज कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पर टेक्स्ट बॉक्स को सिलेक्ट करना है और कंट्रोल प्रेस करके कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद आपको यहाँ पर लिखना है कॉन्टैक्ट नंबर। तो देखिए मैंने यहाँ पर लिख लिया। उसके बाद टेक्स्ट को सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर होम टैब पर जाना है। डिक्रीज फॉन्ट साइज के ऊपर क्लिक करके फॉन्ट साइज को आपको थोड़ा सा डिक्रीज करके यहाँ पर अच्छे से सेट कर देना है। तो चलिए मैं यहाँ पर अच्छे से सेट कर देता हूँ। तो देखिए मैंने यहाँ पर अच्छे से सेट कर दिया। यहाँ पर अंडरलाइन शो हो रहा है तो आप राइट क्लिक करके इग्नोर वंस पे क्लिक करके आप रिमूव कर सकते हो। उसके बाद देखिए यहाँ पर प्रिंसिपल नेम और प्रिंसिपल जो टेक्स्ट है यहाँ पर मैच नहीं हो रहा है, तो मैं टेक्स्ट को थोड़ा सा कलर चेंज करूंगा। तो आपको टेक्स्ट को सिलेक्ट करना है, यहाँ पर फॉन्ट कलर के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ से अच्छा सा एक फॉन्ट कलर आपको चूज कर लेना है ऐसे। उसके बाद सिंपली यहाँ पर भी नेम को सिलेक्ट करना है और यहाँ पर फॉन्ट कलर पे जाना है और अच्छा सा एक कलर आपको ऐसे चूज कर देना है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर कितना सुंदर सा एक स्कूल का id card design रेडी हो गया। तो ऐसे ही स्टेप बाय स्टेप फॉलो करके आप भी एक सुंदर सा id card design रेडी कर सकते हो। उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो अच्छा लगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को अभी सब्सक्राइब करना ऐसे ही अमेजिंग वीडियो देखने के लिए। तो चलिए मिलते हैं कई नए वीडियो पे, तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय।